नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर आलोग सिंग मैं मेदानता लखनू हॉस्पिटल में लिवर और गैस्टरोग विशेशा की हूँ आज मैं आप लोगों की बीच एक बहुत ही कॉमन बीमारी के बारे में बात करने के लिए आया हूँ जिसका आप में से अधिकता लोगों ने जरूर नामसुन रखा होगा और जिसे फैटी लिवर कहते हैं तो फैटी लिवर क्या है आपके लिवर में आव शहिकता से अधिक चर्वी जमा हो गई है गया है आज की तारीफ собой अदिकता लोगों को फैटी लेवर के होते तो अधिकतर लोगों को ऐसे पता नी चलता कि उनको फैटी लेवर है अधिकतर लोगों को फैटी लेवर के कुछ माइनर सिम्टम्स होते हैं इसमें सबसे कॉमन सिम्टम है पीट में ऊपरी हिस्से में दाहीने तरफ अलका-अलका भारीपन या मीठा-मीठा दर्दोना, fatty liver की diagnosis बनने पर आपको घबराने की बिलकुल भी आवशकता नहीं है, क्योंकि अधिकतर around 85-90% लोगों में fatty liver से liver में as such कोई बहुत नुपसान नहीं होता है, बठा हमें इसे alarm bell की तरह ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि जो remaining 10-15 प्रिशत दोग हैं, उनमें excessive fat deposition के कारण लिवर में inflammation और सूजन होने की समस्या आ सकती है, जो कि subsequently over a long period of time, लिवर में fibrosis या cirrhosis करवा सकती है, जो कि irreversible है, fatty liver per se as such, पूरी तरह से reversible condition है, और इसके treatment के लिए भी बिलकुल भी, हमें कोई fancy दवाएं या मेंगी चीतों को दवाएं करीदने की कोई आवशकता नह होती क्योंकि इसका जो main treatment है, वो है diet and lifestyle changes और exercise, so अगर आप dietary modification कर लेते हैं, आप मीठी चीज़ें, चिकनाई, खे, भी, तेल, मसाले का पर हेच करते हैं, और regular आदे घंटे minimum exercise करते हैं, at least 5-6 दिन, जिसको हम brisk walk बोलते हैं, अब इतना तेस चलते हैं, कि थोड़ी थोड़ी स और exercise से fatty liver को completely reverse कर सकते हैं, so in the end of the talk, I would like to summarize that fatty liver जो है, वो एक घंपीर समस्या नहीं है, बट एक बहुत ही common समस्या है, और कुछ प्रतिशत लोगों में आगे चलके इससे liver को नुफसान हो सकता है, so एक बार आपको fatty liver पता चले, तो आप तुरंत सतर्क हो जाएं, diet and lifestyle intervention से उस प्रतिशत लोगों में आपको